आज से शुरुआत कर रहे हैं एक बेहतरीन चैप्टर जिसका नाम है Growth and Development, वृद्धि और विकास। देखिए, बहुत दिनों से हम लोग सीडीपी के तहत जो एक थ्योरी का सीरीज चला रहे थे वो सारे बंद करके हमने बहाली प्रक्रिया की ओर ध्यान दिया और अब समय आ गया है कि अब हम लोग पूरे ऑल टीचिंग टीचिंग एग्जाम्स, आप सभी को पता है कि एग्जाम पर एग्जाम आते रहेंगे, तो आज का चैप्टर है बहुत बेहतरीन है और इसका नाम है वृद्धि और विकास। जानते हैं कुछ लोगों को गांव देहात में जब रहते होंगे तो वहाँ पे लोग क्या समझ लेते हैं, वृद्धि का मतलब होता है जब हम एक थे, एक से दो हो गए, दो से तीन हो गए, अरे बकलोलवा जब दो से तीन हो गया तो क्या वो वृद्धि है तुम्हारा, क्या जिसको वृद्धि समझ लेता है। देखिए, वृद्धि जो होता है जनरली क्या होती है कि जब आप बाहरी दिखावट पर, यानी बाहरी तौर पर जब आप में दिखने लगता है कुछ, जैसे आपके वजन का बढ़ना हो गया, आपके लंबाई का बढ़ना हो गया, नहीं आपके शारीरिक लंबाई का बढ़ना हो गया, तो ये सारे चीज़ को हम लोग वृद्धि कहते हैं। और विकास जो होता है ओवरऑल डेवलपमेंट की बात करते हैं। ओवरऑल डेवलपमेंट का मतलब होता है एक संपूर्ण विकास जिसमें संपूर्णता दिखती है। संपूर्णता का मतलब कहे तो जो इंटरनल होता है, आंतरिक तौर पर होता है, जिसे हम देख नहीं सकते, जिसे हम छू नहीं सकते। जैसे आपका दिमाग कितना बढ़ा, एक पौवा बढ़ा। आपको पूछा जाए कि आपका दिमाग कितना बढ़ा तो आप कहें कि एक पौवा बढ़ गया, दो पौवा बढ़ गया, दो किलो बढ़ गया, एक लीटर बढ़ गया, एक टन बढ़ गया। क्या ऐसा संभव है? आपकी सोच किस हद तक है? तो ये सारा जो चीज़ें हैं, चाहे आपका मानसिक विकास हो, चाहे आपका सांवेगिक विकास हो, चाहे आपका भावनात्मक हो, भाषाई हो, तो ये सारे चीज़ जो होते हैं ना वो विकास होता है। वृद्धि जो होता है एक छोटा रूप होता है विकास का, यानी वृद्धि जो है विकास में समाहित होता है, लेकिन विकास वृद्धि में समाहित नहीं होता। लेकिन जरूरी नहीं कि सभी वृद्धि विकास में समाहित हो जाए, यह भी जरूरी नहीं होता है। तो अब सवाल उठता है कि आखिर वृद्धि और विकास की हम बात करें तो आज ये फर्स्ट क्लास है, तो देखिएगा, जैसे शादी से पहले जो लड़की होती है आपको देखते होंगे कि एकदम टायर लेखा पतरा रहेगी, और जैसे ही हो जाएगी ना शादी तो देखिएगा एकदम भोसुल्ला लेखा मोट हो जाती। तो क्या हुआ वृद्धि है, वो विकास है। आप लोग ये सब चीज़ छोड़िए और वृद्धि और विकास पर हम थोड़ा सा नज़र देखें तो जनरली वृद्धि और विकास को अगर हम किसी मायने तक अगर हम परिभाषित करना चाहते हैं तो सिंपल रूप में कर सकते हैं, जिसे हम देख सकते हैं वो वृद्धि है और जिसे हम फील कर सकते हैं वो सारा का सारा आपका विकास है। ठीक है, तो अगर चाहते हैं कि आपका सुनकर पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए तो आपको पूरा वीडियो लेक्चर देखिए। देखिए कुछ ये बच्चा है, ये छोटा था, छोटा सा थोड़ा सा बढ़ा, फिर उससे बढ़ा, यानी बच्चा का जन्म हुआ, शैशवावस्था नहीं, ये है आपका शैशवावस्था हो गया, बाल्यावस्था में आएगा, बाल्या से फिर बढ़ते चला किशोरा, और उसके बाद वृद्धा और प्रौढ़ावस्था की ओर बढ़ते चला जाता है बच्चा। तो ये देखिए वृद्धि जो होता है देख सकते हैं आप, ये वृद्धि विकास की बात कर रहे हैं। अब हम लोग करेंगे क्या इस चैप्टर में, इंक्लूड क्या करेंगे, तो उस चीज़ को आज हम बता दें कि ये सीडीपी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड ये जो है पेडागॉगी, बाल विकास शिक्षण शास्त्र है, जो पहला चैप्टर ही होती है ऑल टीचिंग एग्जाम्स के लिए, जिसमें Growth and Development, वृद्धि और विकास को हम लोग पढ़ेंगे, बढ़िया से पढ़ेंगे और हड़बड़ाइएगा नहीं, आराम से रहिए, एक एक चीज़ आपको मिलेगा पूरा कंसेप्ट के साथ। और वृद्धि और विकास को समझने के लिए हम इसमें देखिए सबसे पहले क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो we are going to discuss, हम लोग इसमें जो वर्णन करने जा रहे हैं उसमें सबसे पहले हम जानेंगे ग्रोथ के बारे में, वृद्धि के बारे में, दूसरा जानेंगे विकास डेवलपमेंट के बारे में, और तीसरा difference between growth and development, वृद्धि और विकास में अंतर क्या होता है। फोर्थ है टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट, विकास के प्रकार को देखेंगे। पांचवा फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग द डेवलपमेंट, विकास को प्रभावित करने वाले कारक को देखेंगे। और सिक्स नंबर जो है आपका वो आपका प्रिंसिपल्स ऑफ, और एक और चीज़ देखें, ये सिक्स एक नंबर थोड़ा सा मिस हो गया है यहाँ पे, स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट, विकास की अवस्थाएं देखेंगे। उसके बाद principles of the development of children, यानी बालक के विकास के सिद्धांत को देखेंगे। Influence of heredity and environment, आनुवंशिकता और वातावरण के प्रभाव को देखेंगे। और उसके बाद हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं तो उसमें आ जाएगा, ये तो देख चुके हैं आप, एजुकेशनल इम्प्लीकेशन, शैक्षणिक अनुप्रयोग। आखिर हम शिक्षा के क्षेत्र में जब आप एक टीचर बनने जा रहे हैं तो इसका क्या उपयोगिता है, क्या अनुप्रयोग है, इसके बारे में जानेंगे। और लास्ट में हम लोग प्रैक्टिस क्वेश्चंस एंड आंसर्स देखेंगे, अभ्यास प्रश्न और उत्तर को देखेंगे। तो अगले वीडियो जल्द आ रही है, प्ले लिस्ट में सारे वीडियो अपलोड कर दी जाएगी। ओके, जय हिंद।